अब आप माइक्रोसोफ्ट टीम्स इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको अपने अप्स्टोर में जाना होगा अप्स्टोर में जाने के बाद आपको यहां पर सर्च पर क्लिक करना है उपर आपने टाइप करना है माइक्रोसोफ्ट टीम्स जैसे ही आप इस पर टाइप कर लोगे और नीचे से आपको सर्च पर टैप कर देना है ये देखिए आपकी Microsoft Teams एप सामने आ चुकी है तो यहाँ पर आपने Download पर टैप कर देना है तांकि आपका Downloading Process स्टार्ट हो जाए जैसे ही Microsoft Teams आपका Download हो जाएगा तो यहाँ पर आपकी Option आएगी Open की आपने Open पर टैप कर देना है टैप करने के बाद यहाँ पर आपको Register ID आपकी फिल करनी होगी जैसे कि मेरी Register ID है तो मैं यहाँ पर अपनी फिल कर देता हूँ फिल करने के बाद आपको Sign In पर टैप कर देना है यहाँ पर टैप करने के बाद आपको अपना Password फिल करना होगा तो आपके पास अपना Password होगा तो आपने यहाँ पर अपना Password फिल कर देना है जैसे ही आप अपना Password फिल कर लोगे तो आपने Sign In पर टैप कर देना है तो आपका login process start हो चुका है अगर आप चाते हो कि आपके पास notifications आती रहे टीम्स की तो आपने यहाँ allow पर tap कर देना है otherwise don't allow पर tap कर देना है आगे आपसे यह पूछ रहा है कि आपने अपना microphone on करना है या नहीं तो अगर आप इसका access देना चाते हो तो यहाँ पर आपने ok पर tap कर देना है otherwise don't allow कर देना है मैं इसे ok पर tap कर देता हूँ क्योंकि मुझे इसे on करना है अब आपने simply नीचे next पर tap कर देना है again next पर and again आपने next पर click कर देना है तो last में आपको got it आएगा तो वहाँ पर आपने tap कर देना है अब आपका Microsoft Teams fully installed हो चुका है